Welcome to PRATAP CLASSES. दोस्तों, PRATAP CLASSES के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। तो आज है 31 December 2021 और 31 December 2021 के जितने भी इंडिया और वर्ल्ड के जो Current Affairs 2021 के क्वेश्चन बनेंगे तो आज उनका डिस्कशन करेंगे। पूरा वीडियो ध्यान से देखना और लास्ट में आपसे क्वेश्चन पूछूंगा जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना होगा। तो सभी विद्यार्थियों को गुड मॉर्निंग। चाय के प्याले के साथ आज 2021 का जो अंतिम दिन 31 December की हम करंट की बात करते हैं। कल एक नए साल 2022 के साथ एक सुबह उसमें मिलेंगे Current Affairs के साथ। तो आज टुडे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन 31 December की हमें बात करते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले जो भी विद्यार्थी हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe कर लें और इसके पास लगे Bell icon के घंटे को दबा लेना, ताकि हम जैसे ही आने वाली राजस्थान पुलिस ग्रुप डी एनटीपीसी जितने भी एग्जाम होंगे उनके लिए स्पेशल हमने जो जैसे राजस्थान पुलिस के लिए कंप्यूटर से संबंधित, महिला एवं बाल विकास से संबंधित और Current Affairs से संबंधित वीडियो अपलोड करें, उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना, शेयर कर देना और कमेंट कर देना। और पीडीएफ हमारी टेलीग्राम पर ज्वाइन कर लेना, वहाँ आप डाउनलोड कर सकते हैं, PRATAP CLASSES सर्च कर लेना। और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी टेलीग्राम का लिंक है, वहाँ जाकर भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो आइए हम बात करते हैं आज 31 December 2021 की करंट का। तो आज का पहला क्वेश्चन है कि हाल ही में पीएम मोदी ने किस राज्य में चार जल विद्युत परियोजनाओं की आधारशिला रखी है? तो अभी, अभी हमारे देश के जो प्रधानमंत्री है उन्होंने हिमाचल प्रदेश में कहा, हिमाचल प्रदेश में क्या है, चार जल विद्युत परियोजनाओं की आधारशिला रखी है। किसने? हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने। तो हिमाचल प्रदेश ने मुख्य तथ्य देखो, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हिमाचल प्रदेश के मंडी में ग्यारह हजार करोड़ रुपए की जल विद्युत परियोजनाओं का उद्घाटन और शिलान्यास किया है। कितने हजार? ग्यारह हजार करोड़ रुपए की जल विद्युत परियोजनाओं का उद्घाटन किया है। उन्होंने सांवरा कुड्डू जल विद्युत परियोजना का उद्घाटन किया है जो 111 मेगावाट की परियोजना है। तो ये तो ये उन्होंने परियोजना शुरू की है। और एक शुरू की है उन्होंने जो तीन दशकों से क्या है हिमाचल प्रदेश में लंबी थी, कौन सी? रेणुका जी बांध परियोजना। कौन सी थी? रेणुका जी, रेणुका जी जो बांध परियोजना थी उसकी भी आधारशिला रखी है। ये क्या है, 40 मेगावाट पर क्या है, सात हज़ार करोड़ रुपए की लागत से इसकी आधारशिला रखी है। किसने? नरेंद्र मोदी ने। इसके साथ भी कई अन्य परियोजनाओं का उद्घाटन किया है। एक है Luhri step one hydro power project. कौन सी है? Luhri stage one hydro power project. एक है धौला सिद्ध हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट। तो इन तीन चारों की अभी हिमाचल प्रदेश में क्या है, हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने क्या है, इनकी आधारशिला रखी है। तो अभी हिमाचल प्रदेश की बात है तो हिमाचल प्रदेश की राजधानी क्या है? शिमला। और हिमाचल प्रदेश की जो वर्तमान में राज्यपाल है वो कौन है?
राजेंद्र अरलेंकर। और इसके वर्तमान में मुख्यमंत्री कौन है हिमाचल प्रदेश के? वो है जयराम ठाकुर। तो अभी हिमाचल प्रदेश ने भी, अभी हमने कल परसों पढ़ा था कि हिमाचल प्रदेश ने विजय हजारे ट्रॉफी 2021 जीती है। तो ये भी आपको मुख्य बातें याद रखनी है। इसके साथ साथ हम कुछ तथ्य और बात करते हैं। तो अभी नरेंद्र मोदी ने क्या है, काशी में काशी विश्वनाथ धाम परियोजना का भी उद्घाटन किया है। और अभी उत्तर प्रदेश में क्या है, गंगा एक्सप्रेस रेलवे का भी उद्घाटन किया है। और उसके बाद में सरयू नहर परियोजना का भी उद्घाटन किया है। तो इसकी योजनाएं हैं, तो इसमें साथ साथ याद कर लेना। और अभी हिमाचल प्रदेश में क्या है, चार जल विद्युत परियोजनाओं की आधारशिला रखी है। किसने? हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने। तो आज का दूसरा क्वेश्चन है कि किस देश ने दुनिया का पहला डुअल मोड वाहन पेश किया है? तो दुनिया ने किस किस देश ने क्या है अभी दुनिया का पहला डुअल मोड वाहन पेश किया है? वो किया है जापान ने। किसने? जापान ने अभी डुअल मोड वाहन पेश किया है। मुख्य तथ्य देखो, जापान ने अपने शहर कायो में मिनी बस जैसी दिखने वाली दुनिया का पहला डुअल मोड वाहन पेश किया है। ये एक मिनी बस की तरह क्या है, दिखने वाली एक वाहन है। इसका नाम रखा है डुअल मोड वाहन। यह वाहन क्या है, सड़क पर सामान्य रबड़ के टायरों पर चल सकती है। इसमें रबड़ के टायर होंगे और ये सड़क पर भी रबड़ के टायरों से चल सकती है। अब जापान ने इसको लॉन्च किया तो जापान की राजधानी क्या है, टोक्यो। क्या है? टोक्यो। और जापान की मुद्रा क्या है, येन। और जापान के वर्तमान में पीएम कौन है, फूमियो किशिदा। कौन है? फूमियो किशिदा। तो अभी जापान ने भी एक क्या है, उपग्रह लॉन्च किया था, उसका नाम क्या था? अभी कल परसों मैंने वीडियो में बताया था, उस उपग्रह का नाम क्या था, इनमारसेट, इनमारसेट सिक्स एफ वन। ये भी क्या है, जापान ने लॉन्च किया है। किसने? जापान ने लॉन्च किया है ये। तो अब इसमें क्या है, जो ये वाहन लॉन्च किया है इसमें होगा इक्कीस यात्रियों का क्या होगा, जो इक्कीस यात्री होंगे ना उसमें क्या है, ये व्यक्तियों क्या है ले जा आ ले जा सकता है। और ये रेल की पटरी भी चल सकता है। रेल की पटरी पर क्या है, ये साठ किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चल सकता है। और सड़क पर क्या है, ये सौ किलोमीटर प्रति घंटा के के भी चल सकता है। तो इतनी बातें आपको याद रखनी है। ये किसने लॉन्च किया है डुअल मोड वाहन, तो जापान ने। अगला क्वेश्चन देखो, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने हरियाणा कौशल रोजगार निगम वेब पोर्टल लॉन्च किया है? तो ये तो हरियाणा से पता चल रहा है कि अभी हरियाणा के मुख्यमंत्री हैं, उन्होंने क्या है, हरियाणा कौशल रोजगार निगम में वेब पोर्टल लॉन्च किया है। मुख्य तथ्य देखो, हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने हरियाणा कौशल रोजगार निगम पोर्टल लॉन्च किया है। हरियाणा के गुरुग्राम में अटल पार्क और स्मृति केंद्र स्थापित करने की भी घोषणा की है। इसके साथ जो मुख्यमंत्री है उन्होंने क्या है, गुरुग्राम में क्या है, एक तो अटल पार्क और एक स्मृति केंद्र स्थापित करने की भी घोषणा की है। किसने? हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने। उन्होंने एक पत्रिका व्यवस्था परिवर्तन से सुशासन और 2022 का आधिकारिक कैलेंडर भी लॉन्च किया है। तो ये इसने मुख्यमंत्री ने अभी ये तीन चीज़ें लॉन्च की है। एक तो अटल पार्क और स्मृति केंद्र स्थापित करने की घोषणा कर दी और उसके बाद में एक पत्रिका में क्या है, व्यवस्थ व्यस्त परिवर्तन से सुशासन और 2022 का आधिकारिक कैलेंडर लॉन्च किया है। किसने? हरियाणा के मुख्यमंत्री ने। अब हरियाणा के ने की है तो हरियाणा की जो राजधानी है वो है चंडीगढ़ और राज्यपाल कौन है इसके? बंडारू दत्तात्रेय। कौन है? बंडारू दत्तात्रेय इसके राज्यपाल हैं और इसकी राजधानी क्या है? चंडीगढ़। और मुख्यमंत्री मैंने बता दिया कौन है, मुख्यमंत्री कौन है? मनोहर लाल खट्टर। मनोहर लाल खट्टर। तो अभी एक योजना भी इन्होंने शुरू कर दी, शुरू की थी। कौन सी? हरियाणा ने वो के खेल की थी, खेल नर्सरी योजना। कौन सी? अभी खेल नर्सरी योजना है वो भी हरियाणा राज्य से संबंधित है। अगला क्वेश्चन देखो, हाल ही में श्यामा प्रसाद मुखर्जी रूबन मिशन में कौन सा राज्य पहले स्थान हासिल किया है? तो अभी श्यामा प्रसाद मुखर्जी रूबन मिशन में जो है तेलंगाना सबसे टॉप पर रहा है। कौन सा? तेलंगाना। मुख्य तथ्य देखो, श्यामा प्रसाद मुखर्जी रूबन मिशन को लागू करने वाले चौंतीस राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में तेलंगाना ने पहला स्थान हासिल किया है। तो चौंतीस राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में इसमें तेलंगाना टॉप पर रहा है और इसके बाद में तमिलनाडु और गुजरात ने दूसरा और तीसरा स्थान हासिल किया है। तो अब ये श्यामा प्रसाद मुखर्जी है तो इसका उद्देश्य क्या है? तो इसका उद्देश्य है कि स्थानीय आर्थिक विकास को प्रोत्साहित करना और बुनियादी सेवाओं को बढ़ाना और उसको सुनियोजित रूबन क्लस्टर बनाना है। तो इसका यह उद्देश्य है, उद्देश्य आपको याद रखना है। और टॉप पे कौन रहा है? तेलंगाना, और दूसरे स्थान पर तमिलनाडु और तीसरे पर गुजरात रहा है। अगला क्वेश्चन देखो, हाल ही में वन महानिदेशक और विशेष सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो अभी वन महानिदेशक और विशेष सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है किसको? सीपी गोयल को। किसको? सीपी गोयल को अभी महानिदेशक और विशेष सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है। मुख्य तथ्य की बात करते हैं, भारतीय वन सेवा के अधिकारी और चंद्र प्रकाश गोयल को वन महानिदेशक और विशेष सचिव पर्यावरण वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के रूप में नियुक्त किया गया है। किसको? चंद्र प्रकाश गोयल को। गोयल पहले क्या थे कि उत्तर प्रदेश वन विभाग के तहत प्रधान मुख्य वन संरक्षक थे ये। कौन से? गोयल। पहले उत्तर प्रदेश के वन विभाग के प्रधान मुख्य संरक्षक थे, अब इनको क्या है कि वन महानिदेशक और विशेष सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है। किसको? सीपी गोयल को। इनका पूरा नाम है चंद्र प्रकाश गोयल। अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में किसे राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद सचिवालय में उप राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार नियुक्त किया गया है? तो अपने जो राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार कौन है? अजीत डोभाल। कौन है? अजीत डोभाल। और अभी राष्ट्रीय सुरक्षा सचिवालय में उप राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार नियुक्त किया गया है, वो किसको किया गया है? विक्रम मिस्री को। किसको? विक्रम मिस्री को भी इसका उप राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार नियुक्त किया गया है। मुख्य तथ्य की बात करते हैं हम, राजनयिक विक्रम मिस्री को राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद सचिवालय में उप राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार नियुक्त किया गया है। किसको? इसको विक्रम मिस्री को। तो इसमें मुख्य हम देखते हैं और टॉपिक कि विक्रम मिस्री की नियुक्ति है वो लगभग तीन वर्षों से क्या है, ये चीन में भारत के राजदूत बनकर रहे थे। भारतीय राजदूत चीन में बनकर रहे थे। कौन है? तीन वर्षों तक ये विक्रम मिस्री। तो अब इनको यहाँ नियुक्त कर दिया है उप सलाहकार के रूप में। और वहाँ पर चीन में अब आगे जो नियुक्त नियुक्त हुए हैं वो कौन है? प्रदीप कुमार रावत। कौन है? प्रदीप कुमार रावत को अभी क्या है, सरकार ने पहले ही वहाँ चीन में भारत को एक नया राजदूत उसमें नियुक्त कर दिया है। अगला क्वेश्चन देखो, हाल ही में ऊर्जा दक्षता सेवाओं में मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ऊर्जा दक्षता सेवाओं में मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में नियुक्त किया गया है राधिका झा को। किसको? राधिका झा को भी ऊर्जा जो अधिकारी है या सेवाओं के रूप में उसे नियुक्त किया गया है। मुख्य तथ्य देखते हैं हम। राधिका झा को राज्य द्वारा संचालित ऊर्जा दक्षता सेवाओं यानी कि energy efficiency service E E L S S L में मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में उसे नियुक्त किया गया है। अब ऊर्जा दक्षता सेवाओं ने किया है तो ऊर्जा दक्षता सेवा का मुख्यालय क्या है? नई दिल्ली। और ऊर्जा दक्षता सेवा स्थापित हुई थी 2009 में। और इसका अध्यक्ष कौन है वर्तमान में? अरुण कुमार मिश्रा। कौन है? अरुण कुमार मिश्रा। जो थे राधिका जी झा थी वो पहले क्या थी? एक आईएएस अधिकारी राधिका झा झा थी, वो उत्तराखंड सरकार की सचिव के रूप में कार्यरत थी पहले। कहाँ? उत्तराखंड सरकार की। अब इनको नियुक्त कर दिया है ऊर्जा विभाग के मुख्य कार्यकारी के रूप में इसको नियुक्त कर दिया है। अगला क्वेश्चन देखो, हाल ही में आई I C R A rating agency को उम्मीद है कि वित्त वर्ष 2022-23 में भारत कितने प्रतिशत की दर से बढ़ेगा? तो ये बढ़ेगा 9% की दर से। कितनी? नौ प्रति दर की परसेंट की दर से I C R A rating agency को के तहत क्या है, वित्त वर्ष 2022 और 23 में भारत 9% की दर से बढ़ेगा। मुख्य तथ्य देखो, I C R A rating agency उम्मीद ने उम्मीद की है कि भारत का वास्तविक सकल घरेलू उत्पाद यानी कि जीडीपी 2022 और 23 में 9% की दर से बढ़ेगा। और चालू वित्त वित्त वर्ष की दूसरी तिमाही में क्या है, भारतीय अर्थव्यवस्था 8.4% के दर से बढ़ी है। यानी कि दूसरी तिमाही में भारतीय अर्थव्यवस्था 8.4% की दर से बढ़ी है। और अब अब आगे 2022 और 23 में क्या है, 9% की अनुमान लगाया है। अब ये आई सी ए आर ये क्या होता है, तो ये है investment information and credit rating agency of India. क्या नाम इसका? Investment information and credit rating agency of India, ये एजेंसी इसका नाम है। अगला क्वेश्चन देखो, हाल ही में किसने आईआईटी कानपुर में ब्लॉकचेन आधारित डिजिटल डिग्री लॉन्च की है? तो अभी बात की हमने, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अभी आईआईटी कानपुर में ब्लॉकचेन आधारित डिजिटल डिग्री लॉन्च की है। मुख्य तथ्य देखो, राष्ट्रीय ब्लॉकचेन परियोजना के तहत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आईआईटी कानपुर के चौपनवें दीक्षांत समारोह में ब्लॉकचेन आधारित डिजिटल डिग्री का शुभारंभ किया है। चौपनवें दीक्षांत समारोह में अभी नरेंद्र मोदी ने आईआईटी कानपुर में क्या है, ब्लॉकचेन आधारित डिजिटल डिग्री का शुभारंभ किया है। उन्होंने बाद में क्या है कि प्रधानमंत्री ने क्या है, कानपुर मेट्रो रेल परियोजना और बीना पनकी मल्टी प्रोडक्ट पाइपलाइन परियोजना के पूर्ण खंड का भी उद्घाटन किया है। एक तो ब्लॉकचेन आधारित डिग्री का शुभारंभ कर दिया और और इसके बाद में कानपुर में मेट्रो रेल परियोजना और बीना पनकी मल्टी प्रोडक्ट पाइपलाइन परियोजना का पूर्ण खंड भी उद्घाटन इसका किया है। किसने? नरेंद्र मोदी ने। आज का अंतिम क्वेश्चन देखो, हाल ही में पीओएस मशीनों में कौन सा बैंक दूसरा सबसे बड़ा व्यापारिक बन गया है? पीओएस यानी कि पॉइंट ऑफ सेल, पीओएस मशीनों में कौन सा बैंक दूसरा सबसे बड़ा व्यापारिक बैंक बैंक बन गया है? वो बन गया है एक्सिस बैंक। कौन सा? एक्सिस बैंक है जो सबसे दूसरा सबसे बड़ा व्यापारिक बैंक बन गया है मशीनों में। मुख्य तथ्य देखो, एक्सिस बैंक वर्ष के दौरान दो लाख से अधिक कार्ड स्वाइप मशीनों को स्थापित करने 2021 के दौरान दो स्थानों की छलांग लगाते हुए देश में दूसरा सबसे बड़ा व्यापारी अधिकरण बैंक बन गया है। कौन सा? एक्सिस बैंक। अब एक्सिस बैंक की बात है तो एक्सिस बैंक के जो इसका मुख्यालय कहाँ है वो है मुंबई में, और इसके वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? वो है राकेश मखीजा। कौन है? राकेश मखीजा। और एक ये याद रखना कि निजी क्षेत्र में तीसरा सबसे बड़ा बैंक कौन सा है? ये भी एक्सिस बैंक है। कौन सा है? निजी क्षेत्र में तीसरा सबसे बड़ा बैंक है एक्सिस बैंक। अब पिछले वीडियो का क्वेश्चन था कि हाल ही में विजय हजारे ट्रॉफी 2021 की विजेता टीम कौन सी रही है? हिमाचल प्रदेश। अभी मैंने पहले क्वेश्चन में बता दिया कि विजय हजारे ट्रॉफी 2021 की विजेता टीम है हिमाचल प्रदेश। लगभग विद्यार्थियों का कमेंट में जवाब बॉक्स में जो कमेंट में है जवाब लगभग विद्यार्थियों का सही था। तो इस तरह आप जवाब देते रहिए और लगातार हमारे साथ बने रहिए। अब कल के लिए है, हाल ही में किस राज्य में विश्व संगीत तानसेन उत्सव का आयोजन शुरू किया गया है? उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, उड़ीसा और केरल। इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है, क्योंकि ये आने वाली एक जनवरी 2022 का विश्व संगीत तानसेन उत्सव का आयोजन शुरू किया गया है। इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। तो सारे विद्यार्थी कमेंट में जवाब जरूर दिया करो, ताकि हमें भी पता चल सके कि हमारे साथ कितने विद्यार्थी जुड़े हुए हैं और सारे विद्यार्थी है Gramsevak में कितने नंबर बनने हैं, ये भी मेरे को कमेंट बॉक्स में जवाब देना है, ताकि इसके हिसाब से पता चल सके कि मेरिट है कितनी जा सकती है। तो जितने आपके नंबर बनते हैं जो वीडियो एग्जाम में, उसका भी जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना, शेयर कर देना, और पीडीएफ आपको उपलब्ध हो रही है हमारे टेलीग्राम पर, और आज आपको कल आपको कंप्यूटर से संबंधित वीडियो उपलब्ध करवा दिया और लगातार कम तो आने वाली अब क्या है, एक जनवरी से राजस्थान पुलिस के लिए मैं स्पेशल राजस्थान से संबंधित आपको मॉडल टेस्ट के रूप में जितने भी एक टॉपिक से क्वेश्चन बनेगी उतने आपको मैं उपलब्ध करवाऊंगा। उम्मीद मैं इतनी रखूंगा कि इससे क्वेश्चन जो जितने मैं करवाऊंगा उससे क्वेश्चन बाहर जाने की उम्मीद नहीं होगी। तो उस वीडियो के साथ बने रहिए। आने वाली अब एक जनवरी से या दो जनवरी से मैं वीडियो स्टार्ट करूंगा, तो लगातार इस चैनल के साथ बने रहिए और अपनी तैयारी को मजबूत कर कर दीजिए। तो धन्यवाद दोस्तों, Jai Hind Jai Bharat.